दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं sunil Kumar Yadav आप सभी देखने वालों का अभिवादन करता हूँ और आज मैं आपके सामने एक नई समस्या लेकर आ रहा हूँ, जो दुनिया की आने वाले समय में सबसे बड़ी समस्या है, वाटर की, पानी की। दोस्तों, दुनिया बहुत ही अच्छी है, देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। आप देख रहे हैं यह दक्षिण अफ्रीका का शहर है केप टाउन, और यह दक्षिण अफ्रीका की राजधानी है। बहुत ही सुंदर शहर है, समुद्र तटीय क्षेत्र है। लेकिन क्या आप जानते हैं दक्षिण अफ्रीका के इस सुंदर शहर को, जो कि दक्षिण अफ्रीका की राजधानी भी है, 14 अप्रैल 2023 को जल विहीन शहर घोषित कर दिया गया है। अर्थात पानी जीरो की स्थिति में आ चुका है और पानी की ऐसी किल्लत होने के कारण वहाँ पर लोगों में मारा मारी होने लगी है। पानी को लूटने की तैयारी हो रही है। पानी की जो समस्या है वो केप टाउन के लोग उससे बहुत ही त्रस्त हैं। केप टाउन शहर की में लगभग सैंतीस हज़ार लोगों की नौकरियाँ जा चुकी हैं और पचास हज़ार से अधिक लोग अपनी नौकरियों को छोड़ने की स्थिति में हैं। केप टाउन की ऐसी स्थिति को देखकर हमें अभी भी संभल जाना चाहिए। पानी एक पच्चीस लीटर पानी ही एक व्यक्ति को मिल रहा है, मतलब एक परिवार को सिर्फ पच्चीस लीटर ही पानी मिल रहा है, उसी में आपको नहाना है। और रोज़ नहाने पर केप टाउन में प्रतिबंध लगा दिया गया है, अर्थात आप रोज़ नहीं नहा सकते हैं। पानी की लंबी लंबी कतारें लगी हुई हैं। जिस प्रकार आप पेट्रोल पंप पर पेट्रोल खरीदते हैं, उसी प्रकार पानी की सप्लाई हो रही है टैंकों के माध्यम से। एक परिवार को 25 लीटर ही पानी दिया जा रहा है। आने वाले समय में पानी की स्थिति को देखते हुए लगता है कि पानी की समस्या दुनिया की सबसे बड़ी समस्या होगी। हम भारतवासियों ने भी अपनी धरती को जगह-जगह पर छेद रखा है। एक कुएँ हमारे यहाँ के भी सूख रहे हैं, तालाब हमारे यहाँ के भी सूख रहे हैं, नदियों का जल स्तर हमारे यहाँ का भी डाउन हो रहा है, पानी का जल स्तर नीचे जाता जा रहा है और हम अभी भी पानी को व्यर्थ बहाते हैं, गाड़ियाँ धुलते हैं, एक लीटर पानी की जगह दस लीटर पानी बहाते हैं। आप देख रहे हैं दक्षिण अफ्रीका की स्थिति, लोग पानी के लिए लाइनों में खड़े हुए हैं, प्रति परिवार 25 लीटर पानी। और हम और आप अभी भी नहीं सुधरे तो हाथ से समय निकलता हुआ जा रहा है। दोस्तों, पानी की बचत करें, सेव लाइफ यदि रखना चाहते हैं तो सेव वाटर के फार्मूले को केप टाउन शहर की जैसी समस्या हमारे यहाँ न हो, इसलिए हमें अधिक से अधिक लोगों को जागृत करना है, पानी को बचाना है, व्यर्थ पानी को नहीं बचाना है। एक कहावत कही जाती थी, यदि बुरा है तो बहने दो, पीला है तो जाने दो की भावनाओं के साथ काम करें और सेव वाटर सेव लाइफ के फार्मूले को अपनाएँ। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।